जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Amrit Academy पे। हम लोग CTET Paper 2 के लिए अपना कोर्स कंप्लीट कर रहे हैं, ठीक है। आज उसी सीरीज़ में हम लोग अपना एक सीरीज़ स्टार्ट किए हुए हैं जो कि संभावित प्रश्नों की सीरीज़ है। इस संभावित प्रश्न में, हाँ, सीरीज़ में हम लोग क्या करते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से लगभग डेली 10 क्वेश्चन हम लोग सेलेक्ट करते हैं। उन दस, वो सारे 10 क्वेश्चन या तो बहुत ही डिफिकल्ट टाइप के होते हैं, या तो बहुत ही रिपीटेड टाइप होते हैं, या थोड़े इंपॉर्टेंट जो लगते हैं उन्हें सजेस्ट किया जाता है इन 10 क्वेश्चनों में, ठीक है ना। तो आज ये अपना साइंस का जो संभावित प्रश्नों की सीरीज है उसका सेकंड क्लास है, ठीक है। तो आ जाइए आज की क्लास में 10 क्वेश्चन हम लोग अपना डिस्कस करते हैं जिनके पेपर में आने की संभावना 99.9 केसेज में होती है, ठीक है। या तो डायरेक्ट यही क्वेश्चन आ जाएंगे या इस पर बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं आफ्टर CTET आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन मैथ और साइंस का कोर्स लेके आना लेके आने वाला हूं। और आप लोग एक बार कमेंट करके बता दीजिए कि आप लोग कौन से एग्जाम का कोर्स चाहते हैं कि CTET के बाद मैं स्टार्ट करूं, यूपी के या बिहार के, या फिर आप लोग चाहते हैं कि एक कॉमन मैथ और साइंस का कोर्स लेके आऊं जिसमें मैं सारे एग्जामों के कंटेंट को कवर करूं, ठीक है। तो आप लोग कमेंट और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि मुझे अंदाज़ा लग जाए कि मुझे सबसे पहले क्या स्टार्ट करना चाहिए। चलिए ठीक है, बिना टाइम वेस्ट किए आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है एक्स कोई पौधा है, ठीक है, जो स्वपोषी के साथ साथ विषमपोषी भी है, तो एक्स क्या हो सकता है? ऐसा कौन सा पौधा है जो स्वपोषी भी है साथ साथ विषमपोषी है, इंग्लिश में ऑटोट्रॉप और हेट्रोट्रॉप भी है, ठीक है ना। तो बताइए ऐसा कौन सा पौधा है। मैंने माइंड मैप वाली क्लास में ये कॉन्सेप्ट सिखा रखा है, तो आप लोग अपने से आंसर कीजिए, बताइए। इसका आंसर जो है वो पिचर प्लांट है, जो कि घटपर्णी पौधा है। क्यों है? क्योंकि घटपर्णी पौधा जो होता है ये कीड़ों को भी खाता है और साथ ही साथ फोटोसिंथेसिस करके प्रकाश के उपस्थिति में अपना भोजन स्वयं भी बनाता है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर आपका ए ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। देखिए अगला क्वेश्चन काफ़ी अच्छा सा क्वेश्चन दे रखा है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में। इसमें कह रहा है आपको तीन परखनलियों में गुलाबी रंग का गुड़हल के पुष्प का विलयन दिया गया है, ठीक है ना। आपको तीन परखनलियों में गुलाबी रंग के गुड़हल का विलयन दिया गया है। आप पहली परखनली में विलयन ए की बूंद की दो बूंदें डालते हैं। तीन परखनली है आपके पास, एक, दो और तीन। एक में ए विलयन, एक में बी, एक में सी डालते हैं। पहली परखनली में ए की दो बूंदें डालते हैं और उसका गहरा रंग गुलाबी हो जाता है। ये गुलाबी रंग का हो जाएगा बूंद डालने के बाद, गुलाबी, ठीक है ना, हो जाता है। आप दूसरी परखनली में विलयन बी की दो बूंदें डालते हैं पर रंग में किसी भी तरह का परिवर्तन नहीं आता है, तो नो परिवर्तन, नो चेंज आ जाता है।
ठीक है ना, किसी भी तरह का परिवर्तन नहीं होता है। आप तीसरी परख नली में विलयन सी की कुछ बूंदें डालते हैं, ठीक है ना, तीसरी परख नली में विलयन सी की कुछ बूंदें डालते हैं तो हरा रंग हो जाता है, इसका रंग हरा हो जाता है, ठीक है ना। तो आपसे पूछ रहा है, तो एक मिनट क्वेश्चन नीचे देखते हैं क्या कहना है। तो कह रहा है विलयन ए बी सी किस प्रकृति की पहचान करें, विलयन के प्रकृति की पहचान करें, ठीक है ना। तो देखिए क्या कह रहा है, पहला विलयन गुलाबी उसमें गुड़हल के फूल में डालने, गुड़हल का जो विलयन है उसमें डालने पे गुलाबी, गहरा गुलाबी रंग देता है। तो आप लोगों को मैंने चैप्टर में, एसिड बेस वाले चैप्टर में और इस वाले में भी, माइंड मैप में भी ये चीज़ें बताया है कि गुड़हल जो है हमारा एक प्राकृतिक इंडिकेटर होता है एसिड और बेस का, ठीक है ना। इसका जो है अम्लीय माध्यम में रंग गहरा गुलाबी होता है, ठीक है ना, और क्षारीय माध्यम में रंग जो होता है हरा होता है, ठीक है। और जो नेचुरल होता है इसमें सेकंड वाले बीच वाले माध्यम में उदासीन रह जाता है, ठीक है ना, न्यूट्रल रहता है। तो बताइए ए कौन सा विलयन हो सकता है, तो ए आपका अम्ल हो जाएगा, ठीक है, बी आपका उदासीन हो जाएगा, उदासीन विलयन हो जाएगा, सी आपका हरा, हरा हो गया ना, तो हरा होता है ये क्षारीय विलयन में, क्षारीय में हरा होता है। तो ऐसे ऑप्शन देखिए जिसमें ए को एसिड लिया गया हो, ए को क्षारीय बोला, ये गलत हो गया आपका, ठीक है, ए उदासीन ये भी गलत हो गया, ए अम्लीय ये आपका सही हो गया, बी उदासीन होगा, ठीक है, सी क्षारीय होगा, ये भी सही है। तो आप लोग कुछ प्राकृतिक इंडिकेटर जैसे गुड़हल हो गया आपका, हल्दी हो गया जिसको टर्मरिक बोलते हैं, और चाइना रोज हो गया, इन सब चीज़ों के इनके गुणों को याद करके जाना, पेपर में यहाँ से क्वेश्चन जरूर आएंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये टॉपिक भी मैंने अपने उसमें माइंड मैप में ले रखा है, ठीक है। माइंड मैप बहुत ही अच्छा अपना वीडियो बनी है, आप लोग जा करके उसको जरूर देखिएगा अगर अभी तक नहीं देखे हैं। पूरा का पूरा साइंस आपको एक ही में समेट करके मिल जाएगा, ठीक है। और थैंक यू सो मच, आप लोग बहुत प्यार दे रहे हैं उन सारी वीडियोस को, ठीक है। चलिए इस वीडियो में देखिए, सॉरी <laughs> इस क्वेश्चन में कह रहा है एक लेजर टार्च से प्रकाश को एक एक करके निम्नलिखित पर डाला गया। लेजर टार्च थी, उससे प्रकाश पहले प्रिज्म पे डाला, फिर उसने कांच की स्लैब पर डाला। पूछ रहा है ए और बी दोनों में परिघटना होगी, क्या क्या इसमें घटनाएं घटित होंगी, ठीक है ना। तो देखिए प्रिज्म भी जो होता है कांच का बना होता है, एक दूसरा माध्यम होता है, और कांच का एक स्लैब जो है ये भी दूसरा माध्यम होता है, ठीक है ना। मैंने आप लोगों को बता रखा था अगर प्रकाश एक माध्यम से आता है और ये दूसरे माध्यम में चला जाता है तो इस परावर्तन, इसको, इस घटना को हम लोग क्या बोलते हैं, अपवर्तन बोलते हैं, ठीक है ना। तो दोनों ही केसेस में अपवर्तन होगा क्योंकि दोनों ही प्रकाश रे को, लाइट रे को अपवर्तित करते हैं, रिफ्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो देखिए अपवर्तन जहां दोनों हो वही सही हो जाएगा, ये डी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। जो प्रिज्म है वो भी अपवर्तित करेगा और जो आपका कांच का स्लैब है वो भी किरणों को क्या करेगा, अपवर्तित करेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
देखिए ग्रेविटी चैप्टर से एक क्वेश्चन है, क्या कह रहा है, किसी इमारत की छत से भूमि की ओर गिरने वाले सिक्के की गति लगातार बढ़ती है, क्यों बढ़ती है? तो क्या ऑप्शन दे रहा है सिक्का बहुत हल्का है, ऐसा कोई रीजन नहीं होता है। पृथ्वी सिक्के को आकर्षित करती है। अगला क्या कह रहा है, सिक्के पर कोई बल कार्य नहीं करता है, गलत है। वस्तु सिक्के को एयर वायु सिक्कों को धकेलती है, ये भी गलत है। अर्थ जो है ग्रेविटी की वजह से अपनी तरफ अट्रैक्ट करती है कॉइन्स को, इसकी वजह से उसकी गति तेज होती जाती है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये 10 के 10 क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। इनको इंपॉर्टेंट मार्क करके चाहे तो इनके डायरेक्ट आंसर याद रखिए, कुछ भी, ये काफ़ी एनालिसिस के बाद क्वेश्चंस निकालते हैं हम, ठीक है। चलिए अगला देखिए क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया के घटित होने की संभावना सबसे कम है। मैंने आप लोगों को रिएक्टिविटी सीरीज के बारे में पूरा बता रखा है, ठीक है ना। उसमें माइंड मैप वाली क्लास में भी ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर कर रखा है कि जो पोटेशियम होता है ये सबसे ऊपर होता है, ये सबसे हाई रिएक्टिव होता है। तो ये अगर अपने किसी कंपाउंड के साथ बैठा हो तो इसको अलग करना सबसे मुश्किल काम होता है, ठीक है। तो देखिए डी ऑप्शन में ऐसा रिएक्शन कराया है के सी एल को, इसने के यहाँ से जो है सी एल, सी एल को निकाल लिया है, ब्रोमीन जो है सी एल को हटा करके अपना खुद जुड़ गया है, जो कि पॉसिबल सबसे कम पॉसिबिलिटी, क्योंकि पोटेशियम सबसे ऊपर होता है रिएक्टिविटी सीरीज में, और जो सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा उसका बॉन्ड भी अधिक होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ अपने बढ़ते हैं। ये देखिए ज्वाइंट से एक क्वेश्चन हमने आप लोगों के साथ उसमें भी डिस्कस किया था, माइंड मैप वाली क्लास में भी एक क्वेश्चन देखिए आपके सामने है। कह रहा है निम्नलिखित संधि, संधि मतलब जहाँ पे दो हड्डियाँ मिलती हैं, जैसे ये मिल गया अंगूठे की हड्डी हो गई, ये कलाई की रिस्ट हो गई, ये हो गया, ठीक है। कह रहा है का मानव शरीर में उन उसके स्थान के साथ मिलान कीजिए। मैंने बताया था कंदुक खलिल संधि जो होती है, इसके इसकी इंग्लिश भी आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, बॉल एंड सॉकेट है, ठीक है ना, ball and socket, fix joint, hinge और पाइवोट, ये सारा चीज़ें हमने बता रखा है अपने माइंड मैप की क्लास में। देखिए कंदुक खलिल संधि ये पाई जाती है बाजू और कंधे में, ये बी ऑप्शन से मिलता है, ठीक है। तो देखिए बी जो है, ए जो है ती दो से कहाँ मिल रहा है, ए एक से मिल रहा है, ये ऑप्शन कट गया, ए चार से कट गया, ए दो से दो जगह मिल रहा है। चलो बी को चेक करते हैं। स्थिर संधि जो होती है, ये जो ऊपरी जबड़ा होता है, ये देखिए ऊपरी जबड़ा कभी नहीं हिलता, हिलता है ये निचली जब, निचली जबड़ा, ठीक है ना। तो ऊपरी जबड़े तथा शेष सिर का जो हिस्सा का जो संधि होती है ये स्थिर संधि में आता है। ये देखिए तीन पे दे रखा है, ठीक है। तो बी जो है तीन से मिल रहा है, इन दोनों में बी तीन से केवल सी पे मिल रहा है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाता है। हिंज संधि ये कोहनी की संधि होती है, देखो यहाँ से एक ही तरफ खुलती है बस, घुटने की संधि हिंज संधि होती है।
अगले क्वेश्चन की तरफ अपने बढ़ते हैं। देखिए बॉब वाले क्वेश्चंस को भी मैंने डिस्कस कर रखा है, आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कौन सी? माइंड मैप की क्लास, ठीक है ना, माइंड मैप यहीं पे आप लोग सर्च करेंगे, इसी चैप्टर में चले जाएंगे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज में आपको माइंड मैप देखने को मिल जाएगा। तीन पार्ट हैं साइंस के, उन तीनों को कंप्लीट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट आपके जो साइंस है कवर हो जाएगी। और दो पार्ट हैं आपके मैथ के, उसे कंप्लीट कर लीजिए, मैथ पूरा कवर हो जाएगा, ठीक है। आज हमने अपना पेडागॉजी का भी दे रखा है। अच्छा, अगर आप लोग कमेंट करते हैं कि आप लोगों को मैथ ये साइंस का भी पेडागॉजी का माइंड मैप चाहिए, सब कुछ पूरा का पूरा जितना दस क्वेश्चन आने वाले हैं, उनकी थ्योरी, उनके कॉन्सेप्ट, उनके शॉर्टकट, उनके टैग वर्ड सब एक साथ चाहिए, तो आप लोग कमेंट करके बताइए। मैं कल या परसों में उस वीडियो को भी बना देता हूं आप लोगों के लिए। बस आप लोग प्लीज़ क्या करोगे, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल अगर अभी तक नहीं किए हैं, ठीक है ना, क्योंकि सब्सक्राइबर थोड़े ज़रूरी है, क्योंकि मुझे जो है लाइव क्लासेस लेना ज़्यादा पसंद होता है, क्योंकि रिकॉर्डिंग में बहुत चीज़ें छूट जाती हैं, आफ्टर रिकॉर्डिंग मैं देखता हूँ तो कुछ चीज़ें बताना रह जाती हैं। तो आप लोग लाइव रहोगे, कुछ बच्चे लाइव रहेंगे तो उसमें टू वे कम्युनिकेशन होगी, तो मैं चीज़ों को और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाऊँगा आप लोगों को, ठीक है। तो इसलिए आप लोग सब्सक्राइब प्लीज़ कर लीजिएगा, और अगर पॉसिबल है तो एक एक दोस्त को भी शेयर करके करवा दीजिएगा। मैं आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत कर रहा हूँ और आफ्टर CTET भी आप लोगों को देखने को मिलेगा कि बहुत कुछ लेके आने वाला हूँ मैं। चलो ये देखिए क्या कह रहा है, एक साधारण पेंडुलम के बॉब की माध्य स्थिति से बृहदम स्थिति तक छोड़ा जाता है, ठीक है ना। अगर कोई ये बॉब है आपका इस तरह से लटका हुआ, इसको माध्य स्थिति से एकदम ऊंचाई तक ले गया, फिर नीचे इधर ऊंचाई होती है, ठीक है। कह रहा है बॉब बॉब के बाह्यतम स्थिति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। ये देखिए रस्सी की लंबाई होती है, इसके टाइम पीरियड की बात करें फार्मूला होता है two pi under root L by G होता है, ये याद रखना, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है। बॉब, ये जो बॉल होती है इसे बॉब बोलते हैं, ठीक है। तो जब देखिए मैक्सिमम हाइट पे पहुंच जाता है बॉब, तो इसमें इसकी जो वेलोसिटी होती है, चाल होती है, एकदम जीरो हो जाती है, इस वजह से काइनेटिक एनर्जी भी जीरो हो जाती है, स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाती है, ठीक है, हाईएस्ट हो जाती है। तो देखिए इसमें जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, चाल जो है शून्य हो जाती है, ठीक है। ओके, अगले क्वेश्चन की तरफ अपने आ जाते हैं। देखिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, ये भी, ये सारे दस के जो जितने भी अभी हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे नौ दस, ये सारे इंपॉर्टेंट होंगे आपके लिए। देखिए कह रहा है निम्नलिखित में से किन कोशिका अंगकों में स्वयं का डीएनए अंतर्विष्ट होता है। ऐसे कौन से बॉडी कोशिका के अंग हैं जिसमें खुद का डीएनए होता है? तो देखिए प्लास्टिड होता है, पौधों में पाया जाता है, लवक जिसको बोलते हैं, इसमें भी डीएनए उपस्थित होता है। माइटोकॉन्ड्रिया जो कि सेल का एनर्जी का गृह कहा जाता है, पावर हाउस कहा जाता है, इसमें भी खुद का डीएनए होता है। न्यूक्लियस जो होता है इसमें भी खुद का डीएनए होता है। केवल जो वैक्यूल्स होते हैं, रिक्तिकाएं होती है, ये आपके फेफड़े के लास्ट में जाकर के छननी का काम करते हैं, इसमें नहीं कहीं पाया जाता है, ठीक है। तो डी ऑप्शन जिसमें नहीं हो, ए बी सी हो, वही आंसर हो जाता है। तो देखिए यहाँ पे ए बी सी दे रखा है, सी ऑप्शन ये आपका करेक्ट आंसर बन जाता है, ठीक है।
समझ गए ये बातें? ये सब कुछ मैंने माइंड मैप पे कवर किया हुआ है। जो बच्चे पढ़े हैं उनको लग रहा होगा कि हाँ अब हम क्वेश्चन कर पा रहे हैं। चलिए ठीक है, अगर आप लोग क्वेश्चन कर पा रहे हैं तो कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। और अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बहुत ज़रूरी है, इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। देखिए अगला आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन से पदार्थ माचिस के निर्माण पृष्ठ पर विद्यमान होते हैं। निघर्षण पृष्ठ है ये, जो माचिस की डिब्बी होती है उसके ऊपर जो रेड कलर का आप देखते होंगे जिस पे माचिस को रगड़ के जलाया जाता है, तो उसमें देखिए कई सारे मिश्रण होते हैं। एक तो देखिए कांच का मिश्रण होता है और साथ में रेड फास्फोरस होता है, ठीक है। तो इसका पहला ही ऑप्शन करेक्ट हो जाता है, कांच का चूर्ण और लाल फास्फोरस होता है, और उसमें कई सारे और है, मैग्नीशियम का कोई सल्फेट या इस तरह से कुछ कई मिश्रण उसमें पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये आज के आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो हमने डिस्कस कर लिया है, ठीक है। आई होप क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे। अगर पसंद आया है तो लाइक और कमेंट ज़रूर कीजिए, और हाँ आप लोग अपनी राय ज़रूर दीजिए कि क्या मैं साइंस का पेडागॉजी का माइंड मैप तैयार करूं। अगर आप लोग सपोर्ट कर रहे हो और मेरी मेहनत को थोड़ा सपोर्ट कर रहे हो, अगर आप लोग सब्सक्राइबर बढ़वा रहे हो, एक दो बच्चों को शेयर कर रहे हो, तो मैं पूरी कोशिश से लग जाता हूं आज रात या कल रात तक उसको तैयार करके पूरे के पूरे चैप्टर को 10 के 10 क्वेश्चन आपके सामने मैं ले आकर के रख दूंगा और साथ में एक्सप्लेन भी कर दूंगा, ठीक है। तो आज की क्लास को हम लोग यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। और ये कमेंट करना ना भूलिएगा कि आप लोग कौन से एग्जाम्स के लिए पढ़ना चाह रहे हो, तो मैं उसका कोर्स लॉन्च करके आफ्टर CTET स्टार्ट कर दूंगा। Bye bye, take care, thank you so much, जय हिंद।